हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube चैनल पे। आज मैं मैक्रोमीडिया Flash के अंदर मैं आपको एनिमेशन करना सिखाता हूँ, timeline का यूज़ करना सिखाता हूँ, किस तरीके से आप एनिमेशन तैयार कर सकते हैं और एनिमेशन बना सकते हैं। ये बेसिक beginner है आपका Flash को स्टार्ट करने का। तो चलो मैं स्टार्ट करता हूँ। यहाँ पे देखो मैंने एक फुटबॉल को एनिमेट करता हुआ दिखाया हुआ है, फुटबॉल हमारी चलती हुई नज़र आ रही है, ठीक है। तो चलो मैं स्टार्ट करता हूँ। आपको कंट्रोल प्लस एन से एक पेज लेना है। पेज लेने के बाद पेज के ऊपर राइट क्लिक करना है। यहाँ पे ऑप्शन होगा डॉक्यूमेंट प्रॉपर्टी। डॉक्यूमेंट प्रॉपर्टी के अंदर ऑप्शन है यहाँ पे बैकग्राउंड कलर। आपको बैकग्राउंड में कोई कलर डालना है तो आप यहाँ से कलर को चूज़ कर सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पे ग्रे कलर ले लिया, देन ओके। ज़्यादा डार्क कलर हो गया, वापस मैं थोड़ा सा लाइटिंग कलर ले लेता हूँ। मैं यहाँ से कलर चूज़ कर लिया मैंने, कोई भी एक कलर ले लेना आप, कि बैकग्राउंड हमारा ब्लैक नज़र ना आए, ठीक है। इसके बाद लेयर वन, इसमें भी हमारी Flash की तरह लेयर्स पे काम होता है, लेकिन इसमें लेयर्स का काम थोड़ा सा अलग है, ठीक है। इसके बाद आपको जाना है फाइल, फाइल में ऑप्शन होगा इंपोर्ट, इंपोर्ट में ऑप्शन होगा इंपोर्ट टू स्टेज। फोटोज़ को अगर आपको ओपन करना हो तो इंपोर्ट टू स्टेज में जाना। यहाँ पे मैंने फ़ोटो डाउनलोड की हुई है तो आप भी डाउनलोड कर लेना। फुटबॉल लेना है आपको, देन ओपन. यहाँ से मेरी प्रोसेस हो रही है। अब यहाँ पे देखो इमेज काफ़ी बड़ी आ गई, तो इसको साइज अरेंज करना है। तो यहाँ पे हमारे पास फ्री ट्रांसफॉर्म टूल है, इसको सेलेक्ट करना और यहाँ से आप अपनी फुटबॉल की साइज़ को छोटा कर सकते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग जितना अरेंज करना चाहते हो, इक्वल रखना जिससे आपकी फुटबॉल गोल लगे और जब मूव करे तो भी आपको गोल ही दिखे, ठीक है। तो ये मैंने थोड़ी सी और एडजस्टमेंट होगी इसकी, इसको घुमा के मैं यहीं पे देख लेता हूँ, ठीक है। अब ये मेरी बिल्कुल अभी गोल है, तो मैंने क्या करा, फुटबॉल को थोड़ा और छोटा कर दिया, ठीक। मैंने अपने अकॉर्डिंग फुटबॉल की साइज अरेंज कर ली। साइज अरेंज करने के बाद क्या करना है आपको, पहले परफेक्टली मैं कर लेता हूँ जिससे कि फुटबॉल की शेप ख़राब ना हो। अभी फुटबॉल बिल्कुल गोल नहीं है, ठीक है। ये हमने बना लिया। उसके बाद आपको यहाँ से गाइडलाइन होता है हमारे पास, ऐड मोशन गाइड, तो आपको यहाँ से ये सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे हमारे पास होगा पेंसिल टूल। आप पेंसिल टूल को सिलेक्ट करना और ये हमारे पास स्ट्रोक कलर है, तो स्ट्रोक कलर मैं यहाँ पे ले लेता हूँ ग्रीन, और मैं लाइन की साइज थोड़ी स्मूथ लेना चाहते हो, स्ट्रेट लेना चाहते हो, इंक लेना चाहते हो, आप यहाँ से चूज़ कर सकते हो। तो मैं यहाँ से नॉर्मल लूँगा स्ट्रेट लाइन और मैं अपने अकॉर्डिंग क्या करूँगा, यहाँ पे ड्रॉ करूँगा। तो मैं यहाँ पे ड्राइंग कर देता हूँ कि जहाँ से मेरे को फुटबॉल को मूव करानी है। तो मैंने इस तरीके से मूव कराई। अब जहाँ जहाँ मैं पेंसिल चला रहा हूँ वहाँ वहाँ पे क्या होगी, ये मेरी फुटबॉल मुझे चलती हुई नज़र आएगी। ठीक है, अब मैंने क्या करा, फर्स्ट फुटबॉल को सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद इसका जो सेंटर हेड पॉइंट है, ध्यान रखना इस सेंटर हेड पॉइंट को इस ग्रीन वाले की स्टार्टिंग के पॉइंट पे रखना है। इसको जूम करके भी आप अरेंज कर सकते हो। ये जो सेंटर हेड पॉइंट है बिल्कुल इस नोक पे आ जानी चाहिए आपकी। ठीक है, ये मैंने सेट कर दिया है। वापस जूम आउट कर लेता हूँ छोटा। अब मैं यहाँ पे timeline को सेट कर देता हूँ। एफ सिक्स timeline को सेट करने के बाद एफ सिक्स बटन को दबाना है। उसके बाद मैं इसको उठाता हूँ, वापस जूम कर लेता हूँ पेज को। अब मैं उठा करके एंडिंग पॉइंट पे रखता हूँ इसको। ठीक है, ये अरेंज हो चुका है। वापस को छोटा कर देता हूँ। छोटा करने के बाद ये जो हमारी लेयर वन है, ये जो timeline है, हमारा फ्रेम है, इस पर राइट क्लिक करना। जैसे ही राइट क्लिक करोगे नीचे ये ऑप्शन होगा आपके पास, यहाँ जाना है। यहाँ पे ट्विन के अंदर नन लिखा हुआ आ रहा है, तो नन पे क्लिक करना। यहाँ पे होगा ऑप्शन आपके पास मोशन, मोशन को सिलेक्ट करना है। मोशन में लिखा हुआ है रोटेट। हमें क्या करना है, रोटेट कराना है क्लॉकवाइज। यहाँ पे टाइम, कितने टाइम तक रिपीट कराना है, आप यहाँ पे नंबर टाइप कर देना। फॉर एग्जांपल मैं फाइव लिख देता हूँ। अब ये हमारा क्या करेगा, मूव करेगा। ये देखो चलती हुई हमें नजर आएगी। आप चाहते हो थोड़ा और टाइम बढ़ाना तो वापस यहाँ पे गए, यहाँ पे मैंने टेन कर दिया। अब मैं यहाँ पे देखो चलती हुई नजर आएगी मुझे। ठीक है, ये मैंने अभी यहाँ पे फ्रेम और timeline के ऊपर ही चेक किया हुआ है। अगर मैं इसका प्रीव्यू चेक करना चाहता हूँ तो आपको क्या करना है, यहाँ पे कमांड में यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, रन कमांड, क्लिक करोगे, सॉरी यहाँ पे कंट्रोल में जाना है, यहाँ पे मिलेगा आपको प्ले, शॉर्टकट होता है इसका कंट्रोल एंटर, सॉरी एंटर से तो सिर्फ हमारे ये प्ले होकर के हमें नजर आएगा, लेकिन अगर हम कंट्रोल एंटर करेंगे तो हमें इसका प्रीव्यू शो कराएगा एक अलग से मीडिया क्लिप के अंदर। ये देखो, ये आपके पास एक एनिमेशन बन के तैयार हो चुकी है। बिल्कुल सिंपल एनिमेशन मैंने फोटोशॉप Flash के अंदर आपको बना करके सिखाया है। ठीक है, इस तरीके से आप कोई भी एनिमेशन तैयार कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा देखें और थैंक यू वेरी मच।